Hi guys, welcome back to my channel civil architect. I hope you all are well. And SketchUp के लेसन थ्री में आप सभी लोगों का स्वागत है। एंड अगर आपने अभी तक SketchUp के लेसन वन एंड टू को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देख लीजिए। मैंने यहाँ पर एक अलग से playlist भी क्रिएट किया है ताकि आप लोग SketchUp के जो लेसन मैं अपलोड करता हूँ वो आसानी से ढूंढ पाओ। ओके, तो यहाँ पर मैंने अपनी चैनल में sketchup for beginner नाम से एक playlist क्रिएट कर रखा है, आप वहाँ से SketchUp के सभी लेसन को देख सकते हो। ओके, तो SketchUp के लेसन थ्री में आज हम लोग देखने वाले हैं कि AutoCAD से किस तरीके से फाइल को SketchUp में इंपोर्ट किया जाता है एंड किस तरीके से आ, उस फाइल को रीस्केल और रिसाइज किया जाता है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं Sketchup का यूनिट इंच में रखता हूँ। ओके, तो मैं टेम्पलेट्स में से आर्किटेक्चरल इंच सिलेक्ट करता हूँ। लेसन वन एंड टू में हमने बेसिक जो Sketchup का है वो क्लियर किया एंड आज के इस लेसन थ्री में अब हम आगे देखने वाले हैं कि AutoCAD से किस तरीके से फाइल यहाँ पर Sketchup में इंपोर्ट की जाती है एंड उसे थ्री डी मॉडलिंग के लिए कैसे प्रिपेयर किया जाता है। ओके, तो यहाँ पर हमारा Sketchup open हो चुका है। अब आपको जाना है फाइल में एंड वहाँ से आपको जस्ट इंपोर्ट में जाना है। जैसे इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर एक विंडो ओपन हो जाएंगी जहाँ पर से आपका जो भी AutoCAD file जिस ड्राइव में है वहाँ से आपको AutoCAD file को चूज़ कर लेना है। जैसे मैंने यहाँ पर AutoCAD file को ओपन कर लिया है। जैसे ही ओपन करोगे तो आपको यहाँ पर एक विंडो आएगी, वहाँ सभी स्पेसिफिकेशन दिखाए गए हैं। ओके, आपको इस विंडो को क्लोज़ कर देनी है। जैसे ही आप क्लोज़ करोगे तो आपका जो AutoCAD का टू डी प्लान है वो यहाँ पर इंपोर्ट हो चुका है। ओके, आपने अपने AutoCAD में कई सारे प्लान्स क्रिएट किए होंगे, लेकिन हमें थ्री डी मॉडलिंग के लिए सिर्फ दो ही प्लान की ज़रूरत होती है, यानी ground floor plan and first floor plan. तो बाकी के सारे प्लान हम डिलीट करने वाले हैं। ओके, आप कहीं पर भी क्लिक करेंगे, जैसे इस तरीके से मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो सारा का सारा जो प्लान है वो सभी प्लान सिलेक्ट हो रहे हैं। तो हमें तो ओनली ये दो प्लान ही रखने हैं एंड बाकी सारे प्लान को सिलेक्ट करके डिलीट करना है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये सभी प्लान्स अभी तो ग्रुप में है तो इसे हमें पहले तो इस तरीके से सिलेक्ट करना है, फिर राइट क्लिक करनी है एंड आपको वहीं से एक्सप्लोड कर देना है या फिर एडिट कंपोनेंट भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक्सप्लोड करना है। तो एक्सप्लोड करेंगे एंड फिर बाहर कहीं पर भी क्लिक करना है। जैसे ही एक्सप्लोड करोगे तो अब आप देखोगे कि जितने प्लान आप सिलेक्ट करते हो उतने ही प्लान सिलेक्ट हो रहे हैं। तो मुझे इस प्लान की कोई ज़रूरत है नहीं तो इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर से मैंने डिलीट कर दिया। अब इस प्लान की भी कोई ज़रूरत नहीं है तो इसे भी डिलीट कर देता हूँ। ओके, तो डिलीट कर दिया एंड ये दो प्लान की भी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मुझे ground floor plan and first floor plan ही चाहिए। ओके, तो इसे भी इस तरीके से सब डिलीट कर दूंगा। ओके, तो अब हमारे पास यहाँ पर दोनों प्लान है, लेकिन आप देखोगे क्योंकि हमने राइट क्लिक करके एक्सप्लोड किया था तो आप जैसे यहाँ पर सिलेक्ट करोगे तो ओनली ये वन लाइन ही सिलेक्ट हो रही है। लेकिन मुझे चाहिए कि जब भी मैं कहाँ पर भी क्लिक करूँ तो ये सारा का सारा ग्रुप में सिलेक्ट होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर फिर से इसे सिलेक्ट करेंगे, दोनों प्लान को सिलेक्ट करेंगे एंड राइट क्लिक करके फिर से उसे मेक अ ग्रुप कर देंगे। तो अब आप देखेंगे कि पहले जैसा हो गया, जैसे यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो दोनों प्लान एक साथ सिलेक्ट हो रहे हैं। ओके, तो आपको इस तरीके से फिर से मेक अ ग्रुप कर देना है। अब बात करते हैं गाइस कि फाइल को हमने अच्छे तरीके से इंपोर्ट तो कर लिया है, लेकिन ये भी चेक करना होता है कि क्या हमारी ये फाइल प्रॉपर स्केल में ही इंपोर्ट हुई है ना, यानी हमारे डायमेंशन चेंज तो नहीं हो गए ना। पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा ये जो प्लॉट साइज़ है ये हमें कितने आ, कितनी साइज़ का हमारा जो ये टोटल एरिया था। ओके, तो इसके इससे हम मेज़रमेंट पहले तो कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर मुझे पता था कि प्लॉट की जो ये साइज़ है वो थर्टी फाइव फीट है ये। ओके, तो क्या ये लेंथ सचमुच थर्टी फाइव फीट है? नहीं, आप देख सकते हो यहाँ पर कि मैं देखो यहाँ पर क्लिक करता हूँ एंड अब प्लॉट की दूसरी तरफ सिर्फ यहाँ पर मैं अपना जो टेप मेजरमेंट टूल है वो रखता हूँ। आप देख सकते हो कि स्क्रीन पर या लेफ्ट साइड बॉटम में भी फोर ट्वेंटी फीट लिखा रहा है, लेकिन हमारा ये जो प्लॉट तो ओनली थर्टी फाइव फीट का ही था। तो यानी हमारा ये जो प्लान है वो स्केल में नहीं है, बहुत बड़े स्केल में यहाँ पर इंपोर्ट हुआ है। हमें इसे थर्टी फाइव फीट का प्लान क्रिएट करना होगा। आप देखोगे कि यहाँ पर मैंने डोर की size three feet wide door provide किया था, तो इसका डायमेंशन कितना आ रहा है आप स्क्रीन में देख देख सकते हो, इसका डायमेंशन थर्टी सिक्स फीट आ रहा है। इतना तो कभी डोर का डायमेंशन नहीं हो सकता, यानी हमारा ये जो आ, स्केल है वो एकदम लार्ज स्केल में फाइल इंपोर्ट हुई है। तो इसे हमें रीस्केल करना होगा। तो गाइस रीस्केल करने के लिए आप टू मेथड का यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो शॉर्टकट मेथड है, यानी जो भी ऑथेंटिक मेथड है वही आपको सिखाने वाला हूँ। ओके, तो आपको अब रीस्केल करने के लिए क्या करना होगा, पहले तो इस पूरे के पूरे जो प्लान है उसे सिलेक्ट करना होगा। आप इस तरीके से ना सिलेक्ट करके यहाँ पर क्लिक करेंगे तो भी सिलेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये प्लान तो अभी हमारा ग्रुप में ही है। ओके, तो आपको अब एक बार फिर से राइट क्लिक करके एक्सप्लोड कर देना है। अब एक्सप्लोड करने के बाद फिर से सिलेक्ट करना है एंड फिर से राइट क्लिक करके मेक अ ग्रुप कर देना है। ओके, तो हमने यहाँ पर क्या किया, पहले सिलेक्ट किया, फिर एक्सप्लोड किया, फिर फिर से सिलेक्ट किया एंड मेक अ ग्रुप किया। अब आपको रीस्केल करने के लिए टेप मेजरमेंट टूल का ही इस्तेमाल करना है।
अब जो भी कंपोनेंट का आप डायमेंशन जानते हो वहाँ पर आप चले जाइए। जैसे कि मैं यहाँ पर डोर के विड्थ का डायमेंशन जानता था कि मैंने थ्री फीट वाइड का डोर प्रोवाइड किया था, एंड मैं साथ में ये डायमेंशन भी जानता था कि हमारे जो प्लॉट की विड्थ है वो थर्टी फाइव फीट थी। ओके, तो रीस्केल करने के लिए अब आपको करना होगा, जैसे कि मैं ये डोर का डायमेंशन जानता था तो मुझे यहाँ पर पहले तो डोर के एक साइड पर क्लिक करनी है। एक साइड पर क्लिक करी, अब दूसरे साइड पर हमें क्लिक नहीं करना है, दूसरे साइड पर हमें रखना है। ओके, एंड आप नोटिस करो कि हमारा जो टेप मेजरमेंट टूल है वहाँ पर जो जहाँ पर भी थर्टी सिक्स फीट लिखा रहा है उससे ऊपर टेप मेजरमेंट टूल का जो सिंबल है वहाँ पर नीचे डॉट डॉट जैसा कुछ दिख रहा है। अब आपको कंट्रोल टाइप करना है। जैसे ही कंट्रोल टाइप करोगे तो वो डॉट डॉट वाला सिंबल चला गया है एंड ओनली हमारा टेप मेजरमेंट टूल बचा है। ओके, अब आपको एक दूसरे छोर पर क्लिक कर देनी है। क्लिक कर देने के बाद आपको कीबोर्ड में इसका जो सही डायमेंशन था यानी थ्री फीट वो टाइप करना है। थ्री एंड फीट का सिंबल आप लेफ्ट साइड बॉटम में देख सकते हो। एंड अब आपको एंटर देना है। जैसे ही एंटर दोगे तो वो आपको पूछेगा कि do you want to resize this model, तो आपको यस कर देना है। जैसे ही यस करोगे आप, अब आपको जूम इन करना है। ओके, क्योंकि हमारा ये जो फाइल थी वो स्केल में आ गई। हम फिर से एक बार चेक कर लेते हैं कि सच में ये स्केल में आ गई है कि नहीं। तो यहाँ पर प्लॉट की जो विड्थ थी वो मैंने आपको बताया था कि थर्टी फाइव फीट के आसपास थी। ओके, तो ये thirty four and ten inches यानी कि हमारा ये प्रॉपर स्केल में आ गया। अगर अभी भी आपको स्केल में लेना है तो मैं दूसरी बार समझा देता हूँ। लाइक यहाँ पर देखो thirty four feet ten inches दिखा रहा है, लेकिन हमें ये डेप्थ थर्टी फाइव फीट की चाहिए। तो मैंने क्या किया था, स्केल में लाने के लिए आपको यहाँ पर एक छोर पर क्लिक करनी है, फिर कंट्रोल की प्रेस करनी है। कंट्रोल की प्रेस करने के बाद आपको दूसरे एंड पर क्लिक करनी है। दूसरे एंड पर क्लिक करने के बाद उसकी जो सही डायमेंशन थी यानी प्लॉट की डेप्थ मैंने यहाँ पर मेज़र की थी, तो मैं अब कीबोर्ड में टाइप करूँगा thirty five feet and enter. Do you want to resize this model? Yes. तो जब आप यस कर दोगे तो आपका ये जो प्लान है पूरा का पूरा स्केल में आ गया होगा। आप यहाँ पर भी डोर की साइज़ चेक कर सकते हो, वो थ्री फीट आ रही है। एंड प्लॉट की विड्थ भी चेक कर सकते हो, लाइक थर्टी फाइव फीट आ रही होगी। ओके, ये देखो ये थर्टी फाइव फीट एग्जैक्टली आ गया। तो इस तरीके से आप इसे रीस्केल कर सकते हो। एंड हाँ गाइस, ये ज़रूरी नहीं है कि जब भी आप अपना जो ऑटोकेड फाइल यहाँ पर इंपोर्ट करो तो हर वक्त आपको रीस्केल करने की ज़रूरत हो, क्योंकि ये हर बार नहीं होगा। अपने कुछ ही ऑटोकेड फाइल में आपको ऐसी दिक्कत आएगी जब आप इसे इंपोर्ट करोगे तो आपको इसे रीस्केल करने की ज़रूरत पड़ेगी। नहीं तो आप सीधा फाइल को इंपोर्ट करके यहाँ पर से मेज़र कर लेना है डायमेंशन। अगर सही डायमेंशन आ रहा है तो आपको कोई रीस्केल करने की ज़रूरत नहीं। अब मैं आपको दूसरी मेथड भी समझा देता हूँ कि दूसरी मेथड में आपको क्या करना होगा। जैसे कि आपके मॉडल को रिसाइज या फिर रीस्केल करना हो तो तो दूसरे मेथड में हम लोग स्ट्रेच कमांड का यूज़ करने वाले। तो इसके लिए पहले तो स्पेस बार से हमने ये एरो की ले ली, फिर आपको अपना प्लान सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको एस कमांड टाइप करना है, कीबोर्ड में एस टाइप करना है। जैसे ही एस टाइप करोगे तो आपका ये टूल एक्टिवेट हो जाएगा, जिसे स्केल टूल बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पर से अब आपको ये जो बीच वाला ग्रीन डॉट है उससे आप इस तरीके से बड़ा या फिर छोटा कर सकते हो। तो ये मेथड कब काम लगने वाली है, जब भी आप थ्री डी मॉडल में कुछ अपना मॉडलिंग क्रिएट करने वाले हो एंड उसे स्ट्रेच करना हो, जैसे कि हमारा ये जो डोर हो गया तो उसे हमें स्ट्रेच करना होगा, या फिर विंडो का ब्लॉक्स हो गया उसे इस तरीके से स्ट्रेच या फिर ओके करना हो तो इस तरीके से आप कर सकते हो। लेकिन मैंने जो पहली मेथड आपको सिखाई कि किस तरीके से आपको फाइल को रीस्केल करना है, वहीं आपको ऑटोकेड की फाइल के साथ यूज़ करना है। ओके, तो अब आप इस पर थ्री डी मॉडलिंग क्रिएट कर सकते हो। तो इसे थ्री डी मॉडलिंग इस पर किस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप करनी है, इसका सही तरीका क्या है, वो मैं आपको लेसन फोर में दिखाने वाला हूँ। तो प्लीज़ चैनल के साथ बने रहिए एंड मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं स्केचअप एंड ऑटोकेड के इस तरीके के ट्यूटोरियल यहाँ पर लाता रहूँगा, जो कि स्टूडेंट्स एंड जो भी स्केचअप एंड ऑटोकेड सीखना चाहते हो उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। Guys, take care, bye bye, see you soon.